अम्बेटकर के दुस्मन वीडियो भाग दो बावा साब अम्बेटकर के बर्थ से पहले 129 जो बर्डे था उससे पहले एक वीडियो बनाई थी एटल था अम्बेटकर बाद को बचाना है तो या अम्बेटकर के दुस्मन भाग एक उसमें जो मैंने बातें कहीं और जो बातें बताईढ़ीं वो बातें बहुत साए लोगों को अच्छी लगी कुछ लोगों को खराब लगी मेरे Facebook पेज पेर ये जो पोष्ट है इसमें कमेंट में है और बाकी जो बातें हुई हैं वो मैं यहां आपको दिखाऊंगा एक सजन महाराज से लिखते हैं कि आपका संग्ठन पक्च क्या है आप किस संग्ठन के हैं मैंने उनको कहा कि जितने भी अंबेटकर आइडिलोजी पे या बुद्ध की फिलोस्पी पे जितने भी संग्ठन हैं वो सारे मेरे हैं बोले नहीं आप मेरे सवाल का जवाब नहीं देना चाहते आप अपने संग्ठन का नाम बताइए मैंने कहा सारे संग्ठन मेरे हैं अगर वो अंबेटकर आइडिलोजी पे हैं या बुद्ध की फिलोस्पी पे हैं और ये चौदे अप्रेल तक ही मेरे हैं अगर ये सारे इखटे एक हो जाते हैं अगर ये सारे इखटे एक नहीं होते हैं तो चौदे अप्रेल के बाद में मेरा कोई भी निमे से संग्ठन नहीं है उन्होंने फिर कहा कि आप आप discussion नहीं करना चाहते, आप बताना नहीं चाहते मैंने उनसे कहा कि आपको साइद Hindi नहीं आती है, English आती है तो मैंने उनको English में जवाब same लिखा यही, सारे संग्ठन मेरे हैं, अगर वो अमबेटकर आइडेलोजी पर या बुद्ध की फ्लोस्पी पर है 14 अपरेल तक, अगर एकटे नहीं होते हैं, तो 14 अपरेल के बाद कोई संग्ठन मेरा नहीं है उन्होंने कहा कि नहीं आप ठीक से नहीं बता रहे हैं, तो मैंने कहा आप अपना phone number दे दीजिए, मैं आपसे बात कि लेता हूँ उन्होंने phone number नहीं दिया फिर उन्होंने अपना लिखा वो जिस संग्ठन के हैं उस संग्ठन के वारे में उन्होंने एक लंबा चोड़ा लिखा उसमें और उन्होंने बताया कि हमने ऐसा किया है, ऐसा किया है, ऐसा किया है तो मैंने उनको कहा कि आप 10,000 संग्ठन में से एक संग्ठन की बात कर रहे हैं और मैं सारे संग्ठनों की बात कर रहा हूँ सारे संग्ठन मेरे हैं ये आपका है तो उन्हें कुछ और कहा तब मैंने उनसे कहा कि आपको साहित समझ में नहीं आ रहा है आपकी जो आदत है वो पड़ी हुई है कि आपका एक संग्ठन होना चाहिए तो आप मुझसे भी यह उम्मीद लगा रहे हैं कि मेरा भी कोई एक ही संग्ठन होना चाहिए एक मेरा आका होना चाहिए एक मेरा मालिक होना चाहिए मैं उसका गुलाम होना चाहिए हूँ मैं उसका कारे करता के नाम से उसका काम करूँ उसके लिए पैसे खटा करूँ उससे कभी ये ना पूछूँ के तू क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है तेरा मुवमेंट क्या है हम कहां जा रहे हैं क्या हमारा नुकसान है क्या फाइदा है तब ही आप इसको आंसर मानोगे आपको ये बास समझ में नहीं आती कि सारे संग्ठन अगर मेरे हैं ये जो आपने अपना संग्ठन बताया है क्या ये संग्ठन मेरा नहीं है क्या ये संग्ठन आपकी प्रॉपर्टी है क्या आपने जो बाबा साव होते तो आपके कान के nीचे दो लगाते हैं उसके बाद वादल आप खतम हो गई मगर वादल आप में एक व्यक्त ने कहा के आप बहुत सही कहए और एक व्यक्ति और नीचे आया उसने ये कहा के आपका विचार बहुत गहरा है और अगर सबी लोग मिलके और इस फलाने नेता को अगर सपोर्ट करें तो इसमें आपका क्या विचार है अब मेरा माथा ठंका और मेरा दिमाग घूम गया महाराष्ट को एं एक अजीव सी बात है क्योंकि बावा साब का वो वर्थ स्टेशन रहा है कारेव छित रहा है कम भूमी रही है तो महाराष्ट के लोगों का अपना एक राइट मानते हैं कि बावा साब पे हमारा अधिकार ज़्यादा है जबकि ये बात पूरी तरसी गलत है क्योंकि बावा साब तो इंटरनेशनल परसनल्टी है पूरी दुनिया का उन पर अधिकार उतना ही है जितना महाराष्ट के लोगों का है और अगर महाराष्ट के लोग बावा साब पे रपना ज़्यादा अधिकार मानते हैं तो वो बावा साब के कद को खींच कर छोटा कर देते हैं क्योंकि वो आगे बढ़न नहीं देंगे वो तो अपना राइट मानेंगे तो औरों का राइट होगा नहीं तो लोग मानेंगे क्यों इसलिए महाराष्ट के लोगों को पहले तो यह सोचना चाहिए कि इसे छोटी और संक्रिण मान सिक्ता से बाहर निकले कि बावा साब का राइट सिर्फ महाराष्ट के लोग कर नहीं है महाराष्ट के लोग ज़्यादा काम कर सकते हैं कोई भी ज़्यादा काम कर सकता है इससे बावा साब का छोटा या बड़ा कद करना उनका अपमान करना है दूसरी बात यह है कि महाराष्ट के लोग जितने बुद्धी मान हैं मैं फिर कहूंगा मैंने पहले भी कहा था कि वो सारे के सारे आधे बुद्धी जीवी है वो महनत पूरी करते हैं कितावें पढ़ते हैं और अपने आप में एक अभिवान रखते हैं ना भी चाहिए कि हम डॉक्टर मेटकर के वारे में ज्यादा जानते हैं उनकी फैमिली के जो लोग हैं वो भी वहाँ हैं मगर सूचिए कि बावा साब ने जो कहा संग्ठत रहने के लिए आप तो संग्ठत हैं नहीं आपने तो महराष्ट में दसियों हजार संग्ठन बना रखे हैं और उकी दबाज छोड़िये जो खुद बावा साब के परिवारें उसमें ही कही संग्ठन हैं उसके लावा जो जानकार हैं उनके कही संग्ठन हैं तो आप हजारों संग्ठन बनाकर महाराश्ट में सैकडो संग्ठन बनाकर क्या कहना चायते हैं कि आप अम्भेट करवादी है 14 अप्रेल जो आप सबसे ज़्यादा जुरुष निकालते हैं आप सबसे बड़ा जंडा उठाते हैं आप बावस आपको सबसे ज़्यादा जानते हैं उनका पहला सेंटेंस है संगठत रहो आपका तो महराष्टी संगठत नहीं है आपके धरम के हजारो टुकड़े हैं आपके दलबल सेना के हजारो टुकड़े हैं आपके अंबेटर के परिवार के कही टुकड़े हैं एक हसी की बात है कि अम्बेट का नाम पीछे लगा के और अलगलग काम चलगा है यानि संग्ठन का तो कहीं कोई नाम ही नहीं है क्या सब अपना अलगलग personal agenda बावा साथ के नाम पे लेके आ रहे हैं अगर बावा साथ का agenda ही है तो फिर तो एक ही सब होना चाहिए और आपके personal agenda बावा साथ के नाम पे है तो ये तमासा क्या है आपको नाम रखते हैं कि हम धमका काम कर रहे हैं और आपका सारा speech किस पे आता है? politics के उपर आता है आप नाम रखते हैं कि हमारा जो काम है वो सब को संग्ठित करने का है तो सबको संग्ठित करने में क्या ये सेंकड़ों, हजारों संग्ठित नहीं आते इनको संग्ठित नहीं करना है जब आपके परिवार में ही अलग-लग लोग चलने हैं परिवार ही संग्ठित नहीं है तो लोगों को ये समझना चाहिए उनके अनुयाईयों को ये समझना चाहिए कि आपको रिजट नहीं मिलने वाला आपको 10,000 साल तक भी कुछ नहीं कर सकते क्योंकि बावा साब के पहले सिधानत को ये आप नहीं मानते आपकी देखा देखी और आपी की तरह से पूरा पैटर्न पूरे भारत में है और भारत की बात चोड़ी है भारत के बाहर भी कही सारे इंटरनेशनल सेंटर बने हुए है बावा साब, डॉक्टर अमबिट का इंटरनेशनल गिलोबल, पता नहीं क्या-क्या बने हुए सब अलग लग है तो आप बावा साब को हर उनके जर्म दिन के अंदर मारते हैं सारे संग्ठन उनका हत्या करते हैं उनका किल करते हैं क्योंकि वो बावा साब के पहले सूत्र को नहीं मानते जिसमें लिखा हुआ है, कहा हुआ है कि संग्ठित रहो आप तो असंग्टित हैं आप तो हर बार असंग्टित कर रहे हैं आप में इतनी समझ नहीं है कि बावास आपका एक पूरा संग्टन बना के एक जैनती एक तरह से नर्दिर्शित हो जब सारा काम आप समाज के लिए कर रहे हैं तो इसमें दिक्तत क्या है या तो आप सारा काम समाज के लिए नहीं कर रहे हैं आप अपने लिए कर रहे हैं तो इसमें दिक्तत है और अगर समाज के लिए कर रहे हैं तो फिर दिक्तत कहा है जितने भी संगठन हैं उन संगठनों का कोई भी बेस नहीं है नहीं उनके पास में कोई रणनी नीती है नहीं वो आपस में बात करते हैं नहीं उनमें कोई सामज़से है नहीं उनमें के अंदर कोई भी ऐसी भावना है कि वो मुसीवित के समय एक हो जाए एक सबसे बड़ा उधारण देखिए कि आज के समय जब महामारी चल रही है पेंडेमिक चल रही है पूरी दुनिया के अंदर भारत के अंदर सबसे ज़्यादा प्रभावित है भारत के अंदर सोविधाय नहीं है गरीब लोग पैदल जा रहे हैं उनके पैरों में फखोले पड़े हुए हैं बहुत साई लोग बी वोइस कोज़ popular नहीं उठा रही है तो आप यह मानिये कि आप असंगठित हैं बावासाओ के संगठित होने के सिध्धान्त को आप जानते ही नहीं है अगर आप जानते होते तो आपको समझ में आती है और आपके यह जो कारे करता जो आपने उनको बुल्कुल गुलाम बना अगर आप काबिल हैं तो आप सब के साथ चल सकते हैं और आप काबिल नहीं है तो आप अकेल भी क्या चलेंगे और किसने आज तक क्या result दिया है 70 साल होगे 70 साल में इतने once और इतने बाद और इतने व्यक्ति आए क्या हम व्यक्तियों को आगे बढ़ा रहे हैं बाबा साब ने कभी नहीं कहा कि once को आगे बढ़ाना है या व्यक्ति को आगे बढ़ाना है कोई व्यक्ति सक्षम हो सकता है कोई वनसज सक्षम हो सकता है तो वो सबके साथ चलेगा तो रियल्ट आएगा अकिला चलेगा तो ना उसका वनसज का कोई रियल्ट आने वाला है ना ही किसी व्यक्ति का आने वाला है क्योंकि बाबा साहब ने व्यक्ति को अकेले चलने के लिए या वंस को चलने के लिए कभी कहा हो तो मुझे बताई बाबा साहब ने संगटित होने के लिए का है सीधे सब्दों में कहें तो संग बनाने के लिए का है सीधे सब्दों में कहें तो सबको unite होने के लिए का है सीधे सब्दों में कहें तो unified होने के लिए का है इस मंत्र को आपको समझ मनी आता हमको आप कहते हो इखटे हो जाओ, संग्डित हो जाओ मैं तुमारा नेता हूँ, मैं तुमारा लीडर हूँ मैं तुम्हें ये कर दूँगा, मैं तुम्हें वो कर दूँगा हम तो 2 अप्रेल को संग्ठित होगे आप लोग संग्ठित नहीं हुए क्योंकि आप तो आधे बुद्धी जीवी है आपको लगता है कि सब आपके पीछे खड़े हो जाए और व्यक्ति को आगे बढ़ाए बावा साब ने कब कहाता कि व्यक्ति को आगे बढ़ाना है बावा साब ने कब कहाता कि वंस को आगे बढ़ाना है बावा साब ने कब कहाता कि ऐसी सक्तियों को आगे बढ़ाना है जो मेरे हजार टुकड़े करें बावा साब ने कब कहा था कि हजारो संठन बने मेरे नाम पर तो उनको आगे बढ़ाना है आप बावा साब के अनुयाई हो कारे करता हो या बावा साब के भक्त हो या बावा साब के बुद्धी जीवी हो और अगर आप बावा साब के प्रबुद्ध तो मेरा निवेदन बावा साब के प्रबुद्ध से है कि किर्प्टा करके समय बड़ा कुरूसिल है, ये एक तरह से पूरी एमर्जनसी चल रही है प्रवुद लोगों आप सब कम से कम इन लोगों को बताए कि बिना एकटे किये हुए अलग अलग से कहीं कोई result नहीं आने वाला अगले 200 साल में भी अगर अगले 100 साल में 200 साल में भी कोई result की strategy बता दे कोई plan बता दे बहुत सारे नेता है जिसने कहा कि 10 साल मेरे साथ चलो मैं आपको result दूँगा 20 साल मेरे साथ चलो मैं आपको result दूँगा मेरा ये plan है मेरा ये plan है सब flop है सब एक दूसरे को गाली बख रहे हैं इतना भी समझ नहीं है कि सब को एक दूसरे को गाली नहीं बखनी है सब को साथ रहना है सब एक दूसरे को छोटा बताते रहते हैं और लोगों को कहते रहते हैं कि संगडित हो जाईए और खुद संगडित होते नहीं इसलिए 14 अप्रेल चुकी जा चुका है अब मेरा कोई भी संग्ठन नहीं है मैं आजाद हूँ मैं किसी भी संग्ठन को कोई पैसा नहीं दूँगा ना ही किसी की मीटिंग में जाऊंगा मैं हमेसा ऐसा वीडियो बनाता रहूंगा जिसमें कारेकरताओं को जो प्रवद्द लोग हैं जो अनुयाई हैं उनको ये समझ आती रहे कि हमारा कल्यान नहीं होने वाला हमारे दुस्मन वो लोग नहीं है जो हमसे परे हैं जो हमारे लिए ऐसी रणनीती बनाते हैं जिससे हमारा नुक्सान होता है हमारे दुस्मन वो लोग हैं जो हमें दसियों हजार संग्ठनों में तोड़ते हैं और फिर कहते हैं कि एक संग्ठन से दूसरे संग्ठन में नहीं जाना है यही काम पहले के लोगों ने किया 6,743 जाती बनाकर उन्होंने कहा कि जातियों में रहना है अलग नहीं जाना है यही काम इन नेताओं ने किया दस्यों हजार संग्ठन बना कर ये नेता एक दूसरे को सहोग करते हैं ये नेता कभी नहीं कहते कि सब को इखटा होना चाहिए मैंने कभी भी समल समाज के S3, S3, OBC के नेताओं के मुuh से मीटिंग में कभी ये नहीं सुना कि उन्होंने ये कहा हो कि सारे के सारे जितने भी लीडर है जितने भी कारे करता है वो सब आजाओ हम सब इखटा होते हैं कोई नेता नहीं कहता सब एक दूसरे को गाली बकते हैं और ये कहते हैं मन से कि ये नेता खराब है और ये नेता खराब है ये काम उर्थीक वही काम है जो आप से 700-800 साल पहले 6,743 जातियों बना के किया गया था कि इस जाती मजजाना ये जाती खराब है, उस जाती मजचाना ये जाती छोटी है, ये बड़ी है वही काम ये नेता कर रहे हैं दरसियों हजार संग्ठन बना के कहते हैं कि आपको संग्ठन के उसके व्यक्ति के पास की नहीं जाना उस संग्ठन में नहीं जाना उसके लिए कुछ करना भी नहीं है मेरे संग्ठन में ही रहना है ये एक दूसरे को छुपा हुआ सायोग करते हैं ये नेता जितने भी हैं ये कभी यूनिफिकेशन की बात नहीं करेंगे एक साथ इखटे होने की बात नहीं करेंगे और हमें रोकिंगे भी वो 6,743 जातियों में जिन्होंने हमें तोड़ा उन्होंने हमें कोई लाव ने दिया, हमारा शोशन किया, हमसे पैसा लिया, हमारा समय लिया हमारी मजदूरी लिया, हमारी खेती लिया, हमारी किसानी लिया, हमारी बेगारी लिया ये 10,000 जो संग्ठन आगी डियर्म बने हुए हैं ये हमारा पैसा लेते हैं, हमारी महनत लेते हैं, हम इनके काईक्रम में जाते हैं, इनका जंटा उठाते हैं, इनकी वावाई करते हैं, इनकी परसंसा करते हैं, इनके लिए लड़ते हैं। 6,743 जातियों में जिसने हमें तोड़ा उसने भी आज तक हमें कुछ नहीं दिया ना हमें पैसा दिया, ना रोटी दी, ना खाना दिया, ना पाने दिया ये 10,000 संग्ठन भी आज तक हमारे लिया कुछ नहीं लेके आए बलकर जो बावा साब लेके आए थे, उसको भी ये बापस कराए और इन्होंने आवाज तक नहीं निकाली ये सारे संग्ठन एकटे होके, एक मुस्त होके, आवाज दे के ये नहीं बोले कि ये बावा साब ने दिया है, हम इसका विरोध करते हैं रोहित वैमूला की डैथ होती है, तो जंतर मंतर दिल्ली के अंदर पाँच बाम सेफ के संग्ठन अलग-अलग प्रदर्शन करते हैं, विरोध करते हैं रोहित वैमूला की डैथ का ये बुद्धी जीवी कहते हैं, अपने आपको कहते हैं, हमसे बड़ा कोई इंट्लेक्शल नहीं है, और इनसे बड़ा कोई आधा गुद्धी जीवी नहीं है, कि पाँचों वहाँ एकटे भी नहीं हो सकते हैं, जब तुमारी विचाधारा एक है, जब तुमारा काम एक है तुम नाम भी एक रखते हो, तुम जब प्रजशन अलग करते हो, तो सरकार को जो मैमोरेंडम देते हो, वो मैमोरेंडम पर कूरे में जाता है, वो आपके मैमोरेंडम को पड़ेगा कौन, वहाँ तो हसते हैं, पाँच बाम सेफ का मैमोरेंडम आया है, पाँच ओ बाम सेफ कि हम समाज को जगा रहे हैं आप समाज को जगा रहे हैं आप साती साज समाज को सुला भी रहे हैं दसियों हजार संग्ठर में आपको इतनी समझ नहीं है कि अब समय है कि सब को इखटे होके एक साथ आना चाहिए या मेरे जैसे लोग जब हजारों जैसे लोग आपको बिल्कुल छोड़ देंगे जैसे मैंना छोड़ा, बहुत सारे लोगों से मेरी बात्चीत है और बहुत सारे लोग इस समय बले परिशान हैं और लगबग छोड़ चुके हैं कुछ तो विपस्टा करके जा चुके हैं अपना पलह ज़ाड़ लिया कि हम तो बुद्ध की स्रण में चलेगे क्योंकि आप नाकाबिल लोग हैं आप संगटित नहीं कर सकते आप काबिल बनिये, संगटित हो ये जैसा बाव साब ने कहा है ताकि लोगों का विश्वास जगे और देश आगे बड़े, देश की तरक्की हो और हम दुनिया में नाम कमाएं धन्यवाद